तो विकी का बच्पन अच्छा लगता है तुम्हें अब हसी क्यों? हर औरत को पहले अपने मर्द का बच्पन अच्छा लगता है पर बाद में जब हर रोज दील करना पड़ता है ना तो परिशानी हो जाती है मैं इसके बारे में जादा तक कुछ नहीं जानते है तो जान जाओगी विकी को बच्चे की तरह संभालना पड़ेगा तुम्हें पर जो सक्ती बच्चे के साथ बढ़ती जाती है ना वहीं विकी के साथ भी बढ़त नहीं पड़ेगी नहीं तो मुश्किल हो जाएगी ठीक है आप ने कह दिया तो सक्ती बढ़ती हो यह तो क्या डिसाइड के आपने साथ करूंगी जो तुम लोग को थीक लगेह सही तो औहीं सही है त्श्वांइब अपने बारे में नहीं आसके बारे में पोच्छी रही थी मेरे बारे में मुझे क्या डिसाइड करना है यही कि आप क्या उसी घर में उसी हैसियत से वापस आएंगी जो हैसियत आपकी पहले थी तुवारा क्याने का मतलब है मनु की वाइफ बन कर उस वो कैसे पॉसिबल होगा जब तक रेवा वहाँ पर है ताट सिंपॉसिबल और रेवा अटी भी मनु अंकल को छोड़ेंगी नहीं उन्होंने इतने सालों से यही तो चाहा है अब जब सब मिल गया है तो तो किसी कीमत पर नहीं छोड़ेंगी तुम इतने यकीन से कैसे कह सकती हो क्योंकि रेवांडी ने खुद कहा था मुझसे कि आपने खत में मुझे अच्छी तरह पता है वो बात जो खत में लिखी थी और उस बात को बार बार अच्छी तरह से इस्तमाल किया जा रहा है और जताय जा रहा है कि मैंने यही चाहा था एनिवे तुमारी बात को तुमारे प्रोब्म को समझती हूं मैं विक्री को समझाओंगे तुम विकर मुत करो हम तेंक यू सो मच मैं चलो ओके वाई बाई बाई तिरे दिमाग ख़राब हो गया मुझे ने करना यह सब तो आपको थोड़ी नकरने का यह सब काम तो तांत्रिक बाबा का है आप बस खाली बोलो मैं कभी किसी तांत्रिक बांते के चक्कर में नहीं पड़ी हूं तो कभी ऐसा टाइम भी तो नहीं आया ना मतलब देखो अभी बुरा टाइम है तो उसे अच्छा बनाने का इसलिए मैं आपको बोली हूं बाकी आपकी मर्जी अमे जाती है मैडम जी सुन जी संदिному ईक मिनुट तू जानती है विस तांत्रिक को मैं तो कभी नहीं मैली पन ठोपरपटी की कुछ और ते उस तांत्रिक अच्छी तरह से जांती है और व और वो लечение कैसे जानती हो प्री मैडम जी उनका भी सीमिछ लफड़ा था वो एक है कमला उसका मरद भी इधर उदर मुह मारता फिरता था और फरीदा उसका मरद तो दूसरी ओरत घर में लाता था अच्छा फिर? फिर क्या? दोनों मिलके तांतरी बाबा के पास गई और उनका काम हो गया वो कैसे? तांतरीक बाबा ने ऐसा जादू किया कि कमला का मरद है ना वो अपनी बीवी के अभी आगे पीछे घुमता है और फरीदा का मरद उसके मरद से तो दूसरी ओरत का जगड़ा ही करा दिया मैडम जी जादू टोनों में बहुत ताकत होती है अच्छा और अगर मुझे इस तांतरीक को कभी मिलना हो तो मुझे क्या करना पड़ेगा? आपको कुछ करनी की जरूत नहीं मैडम जी आप बस खाली मुझे बोलो आपका काम तो यूँ ही हो जाएगा अब ने निगीता मुझे इस तांतरीक वांदरी में कोई बिश्वास नहीं है तुम जाके में लेकाप चाय बना के लाओ ठीक है आपकी महरजी